नमस्कार। दुनिया की समझ नहीं है, हर कोई आपको पागल बना के चला जाता है, लोग आपको मूर्ख समझते हैं, अरे यार ये तो है ऐसे कुछ हो। दुनिया को कैसे समझे, दुनिया को कैसे अपनी वैल्यू समझाएं और कैसे अपने आप को मजबूत करें। हर इंसान के सामने कभी-कभी ऐसी प्रॉब्लम आती है। तो सबसे पहले तो खुद को मजबूत करें और कुछ ऐसी बातें हैं जिसको आप नोट करो, जो अपने आप से वादा करो कि मैं इन रूल्स को जीवन में हमेशा अपनाऊंगा। हर किसी की बातों में मत आना। बहुत से लोग क्या करते हैं, आप सीधे साधे हो, आप बोले हो, आपको बस बातों के जाल में फंसाकर आपसे कुछ भी काम कर। कोई आपको बात बता रहा है, कोई आपको प्रभावित कर रहा है तो उससे पहले दस बार सोचे, गहन मंथन करे, विचार करे और तुरंत जवाब न दे। बहुत से लोग आपको देख लेते हैं, आप सीधे साधे तो तुरंत आपसे हाँ करवा के वो काम करवा ले। हो सकता है कि आप किसी के सामने बैठे हो और किसी बात पर डिस्कस चल रहा है और आप निर्णय नहीं ले पा रहे हो, तो उसको समय दे, यार मैं तेरे को कल बताऊंगा, मैं तेरे को शाम को बताऊंगा, या मैं तेरे को दो दिन बाद बताऊंगा। अगर आप किसी विषय को लेकर कंफ्यूजन है, आपको डिसीजन नहीं ले पा रहे हो, तो उसी वक्त हां कहना जरूरी नहीं है। समय ले, शाम को बताऊंगा, कल बताऊंगा, परसों बताऊंगा। और आप जो कोई मुद्दा आया है दूसरों से डिस्कस करें, आपके कोई गुरु है उनसे डिस्कस करें और परिवार में डिस्कस करें, उनसे पूछ के फिर आप डिसीजन लें और फिर सामने वालों को हाँ बोले। तुरंत उसी जगह उसको हाँ ना बोले, वरना लोग तो आपको यूं ही चुटकियों में बेवकूफ बना जाएंगे। ऐसा मत करें। लाइफ में कुछ बड़ा करने की सोच रखें। आप सीधे साधे बोले पर, लेकिन एक बात तो मन में अवश्य रखना कि मुझे लाइफ में कुछ बड़ा करना है, कुछ अच्छा करना है, कुछ नया करना है, कुछ डिफरेंट करना है। सोच तो आपको अच्छी बनानी होगी। जब आपकी सोच अच्छी बनेगी तो आपकी पर्सनालिटी में अंतर आएगा, आपका बिहेवियर में चेंज आएगा, आप अपने आप से, अपने अंदर से कॉन्फिडेंस झलकेगा आपके अंदर, आपकी हर एक्टिविटी में कॉन्फिडेंस झलकेगा। इसीलिए सोच कुछ बड़ा करने की रखें कि नहीं यार मुझे कुछ बड़ा करना है, नहीं नहीं जीवन चल रहा है बस चल रहा है, यही सेटिस्फाई होना है, मुझे यही रहना है। नहीं, सोच बड़ी रखेंगे ना तो लोग आपके साथ जुड़ते जाएंगे और आपको अपने आप में कॉन्फिडेंस आता जाएगा। अपने स्वार्थ के लिए दूसरों का अहित न करें। आपको लगता है कि यार कहीं ना कहीं आपको लगता है यार यहां मेरा स्वार्थ है यार, यहां यार मुझे कुछ फायदा मिल रहा है। बिल्कुल आप फायदा लीजिए, बेनिफिट लीजिए, लेकिन किसी का अहित मर के, अहित करके बेनिफिट मत लीजिए।
आप शॉर्ट टर्म के लिए खुश हो जाओगे, आप थोड़े समय में आपको खुशी मिल जाएगी, लेकिन जब सामने वाले की आपको बद्दुआ मिलेगी ना, वो बद्दुआ आपको राजा से रंक बना सकती है। इसीलिए सामने वाले का कभी भी अहित न करें, उसका अहित करके अपना फायदा मत ले। उसकी जब बद्दुआ निकलती है ना तो बहुत बुरी लगती है और इंसान कहीं का नहीं रहता है। किसी को दुख देके अगर आप पैसा कमाते हो तो ऐसा कभी मत करना। अपने अपमान का बदला मुंह से कभी मत लेना। आप सिंपल हो, आप सीधे साधे हो, हर कोई आपका अपमान कर देता है, आपको बेवकूफ समझ के चला जाता है। समझने दो, कर जो कर रहा है उसको करने दो। अपने अपमान का बदला मुंह से न ले, अपने अपमान का बदला कुछ ऐसा करके दिखाए कि सामने वाला शर्मिंदा हो जाए। अगर आप मुंह से अपना बदला हो बदला लोगे ना अपमान का, तो वो कुछ नहीं होगा, उसको इतना फील नहीं होगा। लेकिन आप कुछ ऐसा करके दिखाओगे, कुछ ऐसा बड़ा करके दिखाओगे ना, तो सामने वाला शर्मिंदा हो जाएगा, सामने वाला लज्जित महसूस करेगा। इसलिए कभी भी अपने अपमान का बदला मुंह से मत लेना, क्योंकि अपमान का बदला मुंह से लेने से आपकी वैल्यू खत्म हो जाती है। अपमान का बदला कुछ करके दिखाने से लिया जाता है, न कि मुंह से बोलने।